हेलो गाइस, तो आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel RK Jaysingh में। तो गाइस आज मैं आपको बताऊंगा कि आप kinemaster ऐप पे अपने वीडियो को कैसे एडिट करें। तो गाइस आप यदि हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ गाइस आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं।
तो गाइज अब आपको अपने मोबाइल में kinemaster ऐप को ओपन करना है। ओपन करते ही गाइज आपके सामने कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। अब गाइज आप यहाँ देखेंगे आपके सामने प्लस वाला आइकन आपको दिखाई देगा। तो गाइज आपको इसी पे क्लिक कर देना है। तो गाइज अब आपके सामने देखिए सोलह नाइन का रेशियो, नौ और सोलह का रेशियो और एक एक का रेशियो आपके सामने दिखाई देगा। तो गाइज अगर आपको लॉन्ग वीडियो बनाना है तो गाइज आपको सोलह और नाइन का रेशियो यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। तो गाइज यहाँ पर मैं सोलह नाइन का रेशियो सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो गाइज आपके सामने फिर इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। अब गाइज यहाँ पर आपको उस वीडियो को सिलेक्ट करना है जिस वीडियो में आपको एडिटिंग करना है। तो गाइज उसे सेलेक्ट करने के लिए आप यहाँ पर मीडिया देखेंगे, आपको इस मीडिया पे क्लिक करना है। और गाइज आपका वीडियो जिस भी फोल्डर में होगा यहाँ पर आप फोल्डर सारे आ जाएंगे और यहाँ से आपको उस वीडियो को सिलेक्ट करना है। तो गाइज यहाँ से मैं वीडियो को सिलेक्ट कर लेता हूँ। वीडियो को सिलेक्ट करते ही गाइज आपके सामने इस प्रकार से आ जाएगा। फिर यहाँ से आप ओके कर देंगे गाइज। अब गाइज आप वीडियो को शुरू में लेकर चले आइएगा, आपका वीडियो इस प्रकार से शुरू में आ जाएगा। अब गाइज अगर आपके वीडियो में कुछ एक्स्ट्रा पार्ट है, पहली एडिटिंग गाइज आपके वीडियो में अगर कुछ एक्स्ट्रा पार्ट है आप उसे कट कैसे करेंगे। कट करने के लिए गाइज आपको अपने वीडियो पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही गाइज आपको ऊपर यहाँ कैंची का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको इस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद गाइज अब आपका वीडियो को आप थोड़ा इधर इस प्रकार से लेकर चले जाएंगे गाइज। अब आप देखेंगे अगर आपके वीडियो में एक्स्ट्रा पार्ट बाएं साइड में है या दाहिने साइड में है, तो गाइज आप यहाँ से बाएं साइड वाले पे क्लिक करके लेफ्ट लेफ्ट में क्लिक करके कट कर देंगे। या गाइज यहाँ अगर आपका राइट साइड में एक्स्ट्रा पार्ट है तो आप यहाँ ट्रिम टू राइट पे क्लिक करके उसे कट कर सकते हैं। और गाइज अगर आप यहाँ बीच में से इसे कट करना चाहते हैं तो यहाँ split at play play head इस पर क्लिक करेंगे तो आपका इस प्रकार से दो टुकड़ों में बढ़ जाएगा। फिर गाइज यहाँ से आपको ओके कर देना है। ओके करेंगे। अगर गाइज आप फिर से इसे एक ही करना चाहते हैं जैसे पहले था जुड़ा जोड़ देना चाहते हैं तो आप यहाँ पर ऊपर देखेंगे गाइज ये जो गोल वाला ऑप्शन आपको दिखाई देगा, आपको इस पर क्लिक करना है, आपका फिर से वही से हो जाएगा। तो गाइज अब जो दूसरी एडिटिंग है गाइज, अगर आपका वॉल्यूम काफ़ी स्लो है और आप उसके वॉल्यूम को तेज करना चाहते हैं तो आप कैसे करेंगे। तो गाइज आपको वीडियो पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही गाइज अब आपको यहाँ पर यहाँ स्पीकर वाला ऑप्शन आपको दिखाई देगा। गाइज इसी पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आप गाइज वॉल्यूम को 200 पे कर देंगे और यहाँ कंप्रेसर को इनेबल कर देंगे और यहाँ से ओके कर देंगे गाइज। अब गाइज आपके साउंड, आपके वीडियो का साउंड काफ़ी ज़्यादा ऊपर हो जाएगा। और गाइज जैसे आप अगर आपने वीडियो बनाया है और आपके वीडियो में आपने केवल स्क्रीन रिकॉर्डिंग की है और आप वीडियो में वॉइस अलग से लगाना चाहते हैं या आपने रिकॉर्ड करके रखा है तो गाइज उसे आप यहाँ से ऑडियो वाला ऑप्शन आपको दिखाई देगा। यहाँ से अगर जो भी आपने रिकॉर्ड करके रखा है या आप कोई म्यूज़िक लगाना चाहते हैं तो आप गाइज यहाँ से आप म्यूज़िक लगा सकते हैं, चाहे जो भी म्यूज़िक हो आप यहाँ से लगा सकते हैं। लगाने के बाद जैसे गाइज मैंने यहाँ पर इसे सेलेक्ट किया है, सेलेक्ट करने के बाद यहाँ प्लस वाला आइकन आपको दिखाई देगा, इस पर क्लिक कर देंगे और फिर यहाँ ओके कर देंगे। तो गाइज यहाँ पर देखते हैं हमारा म्यूज़िक लग चुका है। तो इस प्रकार से आप लगा देंगे, जहाँ से आप लगाना चाहते हैं वहाँ से आप ये इस वाले जो आपको ये पतला सा एरो टाइप दिखाई दे रहा है, आपको वहाँ पर अपने वीडियो में जहाँ तक लगाना है वो वहाँ तक आपको इसको लेकर आना है। फिर आप अपने ऑडियो पर इस प्रकार से यहाँ पर पकड़ करके ऐसे लेकर आकर उसे बराबर में कर लेंगे जहाँ से आपको लगाना है। तो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने इस प्रकार से लगा दिया। और गाइज अगर हम इसकी भी साउंड को 200 करना चाहते हैं तो आप इस पर क्लिक कर लीजिए। क्लिक करने के बाद फिर से आप वो इस स्पीकर वाले पे जाइए और यहाँ पर इसके साउंड को 200 कर दीजिए और कंप्रेसर को ओके कर दीजिए और यहाँ से ओके कर देंगे गाइज। अब ये हमारा इस प्रकार से लग चुका है। और गाइज अगर आप इसके साउंड को बंद भी करना चाहते हैं तो आप फिर से इस पर क्लिक करिए और यहाँ पर आइए और यहाँ पर आप साउंड को बंद करिए और यहाँ से ओके कर दीजिए, तो हमारा यहाँ पर साउंड बंद हो जाएगा गाइज। अब गाइज यदि आप अपने मोबाइल में बटन इस प्रकार से लगाना चाहते हैं तो उसे कैसे लगाएं, उसके लिए गाइज सिंपल है। सबसे पहले आपको गाइज जहां से लगाना है वीडियो को आपको वहां पर लेकर चले आना है और वहां पर आपको इस प्रकार से रोक देना है। रोकने के बाद गाइज अब आपको यहाँ पर बटन आपको पहले बना के रख लेना है गाइज। अगर आपने बटन नहीं बनाना आता है तो गाइज आप हमारे वीडियो को जाकर देख सकते हैं, वहाँ पर मैंने बनाया है कि बटन को कैसे बनाए। तो बनाने के बाद उसे डाउनलोड करके रख लीजिएगा गाइज। अब गाइज उसे लगाने के लिए आपको सबसे पहले अपने वीडियो में जहां से लगाना है उस पर आपको लेकर रोक देना है। रोकने के बाद गाइज अब आपको यहाँ पर लेयर का ऑप्शन आपको दिखाई देगा, इस पर आप क्लिक करेंगे तो गाइज यहाँ पर आपको मीडिया का ऑप्शन आएगा। अब गाइज आपने जहां उसे डाउनलोड करके एक्सपोर्ट करके रखा है वहां से आपको उसे सेलेक्ट करना है। तो यहाँ से मैं उसे सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ से मैंने ये बना के रखा है गाइज, यहाँ से मैंने इसे सेलेक्ट कर लिया। सेलेक्ट करने के बाद गाइज अब मैं इसे ओके कर देता हूँ। अब गाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ ग्रीन स्क्रीन आपको दिखाई देगा, इस प्रकार से आपको यहाँ ग्रीन स्क्रीन दिखाई देगा। तो गाइज इसे हम अब एडिटिंग करेंगे, इसे ग्रीन स्क्रीन को हटाएंगे। इसको हटाने के लिए गाइज अब यहाँ पर आप नीचे स्क्रॉल करेंगे आपको गाइज यहाँ पर क्रोमा की ऑप्शन दिखाई देगा, इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद गाइज यहाँ पर आपको इनेबल कर देना है, फिर यहाँ ओके कर देना है। अब गाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा ग्रीन स्क्रीन गायब हो चुका है। गायब तो गाइज यहाँ से हम ओके कर देंगे। ओके करने के बाद गाइज अब हम इसे बटन पे फिर से क्लिक करेंगे और गाइज इसे एक पोजीशन में लाकर रख देंगे गाइज, ताकि वो देखने में अच्छा लगे। और गाइज अब इसे हम चालू करके देखते हैं कि हमारा किस प्रकार से बटन ऐड हो गया है। तो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा बटन अच्छे तरीके से ऐड हो चुका है।
अब गाइज हम अपने वीडियो में एरो लगाएंगे। जैसे हमें किसी चीज़ को इंडिकेट करना है गाइज, वहाँ पर जैसे हम दिखा नहीं सकते तो हमें उसे इंडिकेट करना है तो और वहाँ पर एरो लगाना है तो कैसे लगाएंगे, तो उसके लिए गाइज आपको जहाँ से लगाना है आपको वहाँ पर अपने वीडियो पे आ जाना है। आने के बाद गाइज अब आपको लेयर पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद गाइज आप यहाँ देखेंगे हैंड राइटिंग का ऑप्शन आपको दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक करना है गाइज। क्लिक करने के बाद गाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं ढेर सारे आपको ऑप्शन दिखाई देंगे। यहाँ पर इस प्रकार से एरो है, डबल एरो है, यहाँ पर मार्क करने के लिए कई सारे ऑप्शन आपको दिखाई देंगे। यहाँ पे गोल में भी आप कर सकते हैं, यहाँ पर चारों राउंड में भी कर सकते हैं। अब यहाँ पर हम एरो में ही क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ से आप कलर को भी चेंज कर सकते हैं। अब गाइस आपको जहाँ पर एरो लगाना है आपको स्क्रीन पे इस प्रकार से क्लिक करना है और जहाँ तक लेकर जाना है वहाँ पर आपको उस प्रकार से लेकर चले जाना है और यहाँ पर हमारा एरो अब लग जाएगा। लगने के बाद गाइज यहाँ से हम ओके कर देंगे। ओके करने के बाद गाइज अब हम इसे एरो वाले पे फिर से क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद गाइज यहाँ से आप इसके साइज को छोटा बड़ा कर सकते हो। यहाँ से हम इतना बड़ा आपको साइज कर देंगे इसके साइज को। फिर गाइज अगर हम इसमें एनिमेशन डालना चाहते हैं तो उसके लिए गाइज यहाँ पर आउट एनिमेशन और इन एनिमेशन में हम आप यहाँ पर आपको क्लिक करेंगे। यहाँ पर एनिमेशन लगाने के लिए गाइज हम इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद गाइज अब हम ड्रा बाई स्ट्रोक पे अगर एनिमेशन करते हैं तो हमारा इस प्रकार से जाएगा और ड्रा इन ऑर्डर में करते हैं तो हमारा इस प्रकार से देखिए एनिमेशन लग जाएगा गाइज। और यहाँ आप नीचे देख सकते हैं हम इसके स्पीड को भी कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पर जितना हम अगर जीरो फाइव पे करेंगे तो यहाँ पर हमारा स्पीड उतना ही तेज़ से जाएगा और यहाँ पर जितना ही हम बढ़ते जाएंगे यहाँ से स्पीड ज़्यादा कम कर सकते हैं। फिर यहाँ से हम ओके कर देंगे गाइस और यहाँ पर हमारा आप देख सकते हैं इस प्रकार से एरो लग चुका है गाइस। अब गाइज हम अपने वीडियो में और एडिटिंग के लिए गाइज अपने वीडियो पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद गाइज यहाँ पर आप देखेंगे पहला ऑप्शन आपको सामने आएगा क्लिप ग्राफिक्स। आप जब इस पे क्लिक करेंगे तो गाइज आपके सामने ढेर सारे क्लिप यहाँ पर आ जाएंगे। आप इसमें से कोई भी यहाँ पर लगा सकते हैं। जैसे गाइज यहाँ पर अगर पावरफुल वाला आप यहाँ पर हम लगाएंगे तो यहाँ पर लगाने के बाद गाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं इस प्रकार से हमारे वीडियो में स्टार आएंगे गाइज। और यहाँ पर अगर आप इसके इसे ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पर ओके कर दीजिए। हमारा वीडियो में इस प्रकार से आप देख सकते हैं ये हमारा स्टार ऐड हो चुका है। फिर से गाइज
तो गाइज और हम इसमें एडिटिंग करने के लिए गाइज अपने वीडियो पे फिर से क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अब गाइज अगर हम स्पीड को इसके ज़्यादा करना चाहते हैं या कम करना चाहते हैं, यहाँ स्पीड कंट्रोल पे आ जाइए। अगर हम इस, इसके स्पीड को ज़्यादा करने चाहते हैं तो यहाँ पर इस प्रकार से कम तेज़ यहाँ से कर सकते हैं और यहाँ से ओके कर देंगे गाइज। और गाइज फिर से इस पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ गाइज आप देख सकते हैं इसके कलर को भी हम चेंज कर सकते हैं। कलर चेंज करने के लिए गाइज कलर फिल्टर पे आइए, यहाँ पर आप देख सकते हैं आप इस प्रकार से कलर कर सकते हैं। कई ढेर सारे ऑप्शन आपके सामने दिखाई देंगे। और यहाँ पर अगर आप नहीं चेंज करना चाहते हैं फिर से आप उसी पे आप आकर यहाँ पर ओके कर देंगे गाइज।
तो गाइज अब हम अपने वीडियो में ट्रांजिशन ऐड करेंगे। उसके लिए गाइज आपका जहाँ से ज्वाइंट होगा वहाँ पर आपको आ जाना है और वहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही गाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं ढेर सारे ट्रांजिशन आपके सामने ओपन हो जाएंगे, जैसे three D transition, classic transition, fun transition. आप इसमें से कोई भी यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ थ्री डी ट्रांजी पर थ्री डी ट्रांजिशन पे क्लिक करता हूँ। क्लिक करने पर गाइज आप देखते हैं यहाँ पर ढेर सारे ऑप्शन आपको दिखाई देंगे। यहाँ पर जब बाउंसी बॉक्स पे आप क्लिक करेंगे तो हमारा अगला वीडियो इस प्रकार से स्टार्ट होगा। हम इसके गाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं स्पीड को भी ज़्यादा कर सकते हैं और कम भी कर सकते हैं। आप जो भी पसंद करें यहाँ पर रख सकते हैं। और गाइज यहाँ पर इस वाले ऐड भी कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ढेर सारे हैं, यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। ऐड करने के बाद गाइज यहाँ से हम ओके कर देंगे। अब गाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा ट्रांजिशन ऐड हो चुका है और हमारा नेक्स्ट वीडियो इस प्रकार से स्टार्ट होगा गाइज। अब गाइज अगली एडिटिंग के लिए यदि आप अपने वीडियो में फ़ोटो ऐड करना चाहते हैं या कुछ भी ऐड करना चाहते हैं, वीडियो ऐड करना चाहते हैं तो उसे कैसे ऐड करें, उसके लिए गाइज आपको सिंपल है, लेयर पे जाना है। लेयर पे जाने के बाद गाइज अब आपको मीडिया पे जाना है। मीडिया पे जाने के बाद गाइज यहाँ से आपको आप यदि वीडियो ऐड करना चाहते हैं या अपना कोई फ़ोटो ऐड करना चाहते हैं तो उसे गाइज आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट जैसे मैं यहाँ पर ये, ये वाला अपना फ़ोटो ऐड करके आपको दिखाता हूँ गाइज। मैंने इस वाले फ़ोटो को यहाँ पर ऐड कर दिया है। ऐड करने के बाद गाइज अब यहाँ पर आप इसके साइज़ को भी बड़ा या छोटा अपने अनुसार रख सकते हैं। और गाइज आप अगर इसमें इफ़ेक्ट डालना चाहते हैं तो उसे आप इफ़ेक्ट डाल सकते हैं। जैसे कि इन एनिमेशन पे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। इन एनिमेशन क्या होता है गाइज, इन एनिमेशन होता है कि आपकी वीडियो शुरू में कैसे एनिमेट करेगी, वह किस प्रकार से आएगी आपके वीडियो पे, आपका जो भी फोटो होगा वो किस प्रकार से आएगा, ये यही होता है इन एनिमेशन। जैसे कि अगर आप फेड पे क्लिक करेंगे तो आपका वीडियो कुछ इस प्रकार से आ, आ, आएगा, वीडियो में आपका फोटो इस प्रकार से आएगा। और यदि गाइज आप पॉप पे क्लिक करते हैं इस प्रकार से आएगा। ऐसे ढेर सारे आपको ऑप्शन आपके सामने दिखाई देंगे गाइज। यहाँ पर मैं स्लाइड राइट पे क्लिक कर देता हूँ और यहाँ से ओके कर देता हूँ। और गाइज यहाँ पर मैंने इन एनिमेशन लगाया था, इस पर क्लिक करेंगे और अगर आउट, आउट एनिमेशन लगाना चाहते हैं
आउट एनिमेशन क्या होता है गाइज, जैसे कि आपके वीडियो का एंड कैसे हो, उसके लिए गाइज आप ऐसे नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पर आप देखेंगे आउट एनिमेशन आपको दिखाएगा। तो गाइज यहाँ पर मैंने लगाया था स्लाइड राइट लगाया था, यहाँ स्लाइड लेफ्ट कर देंगे गाइज, इस पर आप क्लिक कर देंगे और इस प्रकार से आपका वीडियो एंड हो जाएगा और यहाँ से आप ओके कर देंगे। अब गाइज हम इसे ओपन कर चालू करके देखते हैं कि हमारा कैसा एनिमेशन लगा है। तो गाइज यहाँ से हम ओपन करते हैं। तो गाइज यहाँ आप देख सकते हैं हमारा इस प्रकार से फोटो ऐड हो चुका है और यहाँ पर इस प्रकार से एनिमेशन लग चुका है गाइज। अब गाइज यदि आप अपने वीडियो में कोई स्टिकर ऐड करना चाहते हैं, उसे स्टिकर ऐड करने के लिए गाइज आपको लेयर पे क्लिक करना है। फिर गाइज यहाँ पर आपको ओवरले का ऑप्शन आपको दिखाई देगा। आपको गाइज यहाँ पर क्लासिक स्टिकर पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको जो भी स्टिकर आपको लगाना है यहाँ से आप लगा सकते हैं गाइज। जैसे कि यहाँ पर मैं ये लगा देता हूँ, यहाँ पर लगा यहाँ पर लगाने के बाद यहाँ से ओके कर देता हूँ गाइज और यहाँ से मैं इसके साइज़ को बड़ा कर दूंगा। आप कहीं भी जो भी स्टिकर चाहें वो भी आप लगा सकते हैं गाइज। और यदि गाइज आप उसे नया भी और कोई डाउनलोड करना चाहते हैं, आप यहाँ गेट मोर पे क्लिक करेंगे, आप डाउनलोड यहाँ से ढेर सारे ऑप्शन आपको दिखाई दे सकते हैं। यहाँ पर कोई भी आप डाउनलोड कर सकते हैं गाइस और यहाँ से डाउनलोड करके आप लगा सकते हैं गाइस।
और अब गाइज आप यदि अपने वीडियो में कुछ राइटिंग लिखना चाहते हैं, जैसे यहाँ पर कोई प्रचार के रूप में कुछ भी लिखना चाहते हैं, कुछ टेक्स्ट ऐड करना चाहते हैं, उसे उसे लिखने के लिए गाइज आपको यहाँ टेक्स्ट पे आना है। टेक्स्ट पे यहाँ आपको दिखाई देगा गाइज, यहाँ पर आप जो भी लिखना चाहते हैं लिखिए। उसके बाद गाइज आप यहाँ पर ओके कर देंगे। ओके करने के बाद गाइज यहाँ आपके सामने आ जाएगा और फिर उसे आपको ऐड कर देना है। अब गाइस सब एडिटिंग करने के बाद हम अपने वीडियो को एक्सपोर्ट कर लेंगे। एक्सपोर्ट करने के लिए गाइस हमें यहाँ पर ये वाला ऑप्शन आपको दिखाई देगा गाइस,
आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद गाइज यहाँ से आपको वीडियो को उस सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद गाइज यहाँ पर आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ आपको इसके क्वालिटी को आपको आप जितना चाहे उतना रख सकते हैं। यहाँ पर मैंने क्वालिटी को एच डी सात सौ बीस पी और तीस पे रखा है और यहाँ से एक सौ पाँच एम बी का है। इसे हम एक्सपोर्ट पे क्लिक करके यहाँ से हम एक्सपोर्ट कर लेंगे गाइज। तो गाइज अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ गाइज आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए।